Hello students, so in this video we will discuss about the question answer and exercises of chapter 5, the equatorial forest region. Okay, तो यहाँ पर हम सिर्फ लोग क्या देखेंगे, क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज वाला पार्ट। अगर इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहिए है बुक वाइज तो वो आपको दूसरी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर। तो क्वेश्चन आंसर में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बोलता है, why do you think the climate is hot and wet in this region? इस रीजन में, which region? In equatorial forest region. In equatorial forest region climate hot और वेट क्यों है? तो इसका एक सीधा सा आंसर है जिसको एक डायग्राम से मैं समझा रही हूँ कि ये Equator है जो अर्थ को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो ऑलमोस्ट थ्रू आउट द ईयर जो Equatorial पार्ट है, भले ही सन की direct rays tropic of cancer पे हो या कैप्रिकॉर्न पे हो या Equator पे हो, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इस पे तो डायरेक्ट सनरेज हमेशा मिलेंगी मिलेंगी। ठीक है, तो जो Equatorial region है it almost receives direct rays of the sun throughout the year, पूरे साल भर। अब जब जितनी ज़्यादा जितनी ज़्यादा सनरेज यहाँ पर होगी उतना ही ज़्यादा moisture evaporates होगा, एवोपरेट होगा, मतलब पानी से भाप बनेगी। कहाँ कहाँ से भाप बनेगी? यहाँ पर फुल स्टॉप नहीं है, कॉमा है। ठीक है, रिवर से, पॉन्ड से, है ना, और प्लांट से through the process of transpiration. जितनी ज़्यादा गर्मी होती है उतना ज़्यादा रिवर से, पॉन्ड से वाटर एवोपरेट होता है, moisture evaporate होता है। और प्लांट भी एक प्रोसेस करते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रांसपीरेशन, है ना। तो इस ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस से भी वाटर वेपर एवोपरेट वाटर एवोपरेट होता है। ठीक है, और क्या बना लेता है? क्लाउड बना लेता है। ठीक है, अब ये क्लाउड स्लोली राइज होते हैं और राउज राइज होने के बाद अराउंड फोर ओ क्लॉक आफ्टरनून में rainfall यहाँ पर होती है अलॉन्ग विथ थंडर स्टॉर्म। जो वो आवाज़ें आती हैं ना बिजली गिरने की, बादल कड़कने की, उन आवाज़ों के साथ चार बजे डेली यहाँ पर क्या होती है? Rainfall होती है। क्लियर हुई बात? फिर से मैं बताऊंगी, equatorial region receives direct rays of the sun, so the humidity is very high because moisture evaporates from river, ponds, plants and form the clouds. And these cloud rises slowly and around 4 o'clock in the afternoon rainfall occur along with thunderstorm. ठीक है, अब हम बात करते हैं what are the different tribes found in equatorial region. Equatorial region में कौन-कौन सी डिफरेंट ट्राइब्स मिलती हैं? तो कौन सी ट्राइब मिलती हैं? फर्स्ट है सिमांग्स ऑफ मलेशिया। मलेशिया में कौन मिलेंगे आपको? सिमांग्स। सुमात्रा में आपको मिलेंगे क्यूबूस, कुबूस या क्यूबूस, कुबूस। Pygmies of Congo basin, Congo basin में कौन मिलेगा आपको? पैजमीज। डियाक्स मिलेंगे बोर्नियो में, बंटस ऑफ जायरे, जायरे में बंटूस लोग हैं, और अमेजोन इंडियंस। तो छः कौन कौन सी वैरायटी हमको मिलेगी बच्चों लोग? फिर से मेरे साथ रिपीट करो तो एक बार बोलने में प्रॉब्लम नहीं होगी, फिर लर्न भी हो जाएगा इजीली। ठीक है, Semangs of Malaysia, Kubus of Sumatra, Pygmies of Congo Basin, Dayaks of Borneo, Bantus of Zaire and Amazon Indian. Okay. Now name the crops grown on plantation farm. Plantation farm में कौन कौन सी क्रॉप ग्रोन होती है? टी होती है, कॉफ़ी होती है, रबर होती है, कोकोआ होता है। कोकोआ वो जिससे हमारी चॉकलेट बनती है, ठीक है। टी पता ही है, चाय कॉफ़ी पता ही है आप लोगों को। रबर मतलब रबर जिससे बाद में प्लास्टिक बनता है। कोकोआ मतलब जिससे जो हमारी चॉकलेट, आइसक्रीम, चॉकलेट बनती है वो कोकोआ, ये होता है वहाँ पर प्लांटेशन में ग्रो, ठीक है। अब हम बात करते हैं different type of agriculture practice in equatorial forest region. Equatorial forest region में कौन कौन सी अम, क्या होती है एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की जाती है। तो एक होती है shifting agriculture और दूसरी होती है plantation agriculture. Shifting agriculture plantation में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रही हूँ, बाकी मैंने यहाँ तो नहीं लिखा है। देखो shifting agriculture में क्या होता है, ये एक पैच है लैंड का जहाँ पर बहुत सारे ट्रीज़ हैं, बहुत सारे क्या है यहाँ पर ट्रीज़ हैं। तो shifting agriculture में क्या होता है, इस पैच ऑफ लैंड से हम इन सब ट्रीज़ को कट कर देंगे या यहाँ पर इन सब ट्रीज़ को जला देंगे। क्या कर देंगे? जला देंगे। जलाने के बाद में ये जो लैंड होगी इसके ऊपर हम क्या स्टार्ट कर देंगे, कल्टीवेशन स्टॉप कर कर देंगे और हमारी क्रॉप को ग्रो करने लग जाएंगे। After two to three year, दो से तीन साल में हम इस जगह को छोड़ के चले जाएंगे, क्योंकि ये जो लोग हैं, जो जिन हम बेसिक ट्राइब्स की बात करें, इनके पास फर्टिलाइजर्स मैन्योर नहीं होता है, तो दो तीन साल में सॉइल अपनी क्या ख़त्म कर देती है, फर्टिलिटी को लॉस कर देती है। क्या ख़त्म कर देती है, फर्टिलिटी ख़त्म कर देती है, ठीक है। तो ये हो गया शिफ्टिंग। अब क्या आएगा, प्लांटेशन। plantation agriculture क्या होती है, हम एक बड़े से एरिया में, बहुत बड़े से एरिया में सिर्फ एक ही टाइप के टी को सॉरी प्लांट्स को ग्रो करेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, प्लांटेशन, ठीक है। तो अगर कोई बोलता है कि कौन सी प्रैक्टिस होती है equatorial forest region में, तो क्या बोलोगे आप, shifting agriculture और plantation agriculture, ठीक है। Next, why do you think sunlight can not reach the forest floor in the equatorial forest region? Question बोल रहा है कि जो फॉरेस्ट फ्लोर है यहाँ पर दलदल बनी होती है, है ना, मार्शी एरिया होता है, तो वो क्यों होता है, या सनलाइट क्यों फॉरेस्ट फ्लोर तक इस पर्टिकुलर जगह तक नहीं पहुंच पाती है? तो वो क्यों नहीं पहुंच पाती है बच्चा लोग, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रीज़ होते हैं वो क्या बना लेते हैं, कैनोपी लेयर। क्या बना लेते हैं, कैनोपी लेयर। तो ये जो सन की लाइट है ये पेनिट्रेट करके अंदर नहीं जा पाती है, इसीलिए ये जो लैंड है ये कैसी हो जाती है, मार्शी। कैसी हो जाती है, मार्शी, दलदली लैंड हो जाती है, ठीक है। ये सारे पेड़ हैं, ये एक दूसरे से चिपक चिपक के इनकी पत्तियां क्या बना ले रही है, canopy. Sunlight cannot reach the forest floor in the equatorial region because of thick umbrella like layer जो मैंने अभी बनाई थी और canopy layer that cuts out the light, वो लाइट को कट आउट कर देती है और अंदर पेनिट्रेट करने नहीं देती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चन आंसर हुए कंप्लीट।
सो अब हम आ जाते हैं हमारी एक्सरसाइज पे। तो एक्सरसाइज में फर्स्ट एक्सरसाइज है हमारी ट्रू और फॉल्स, है ना। तो equatorial region कहाँ पर होता है बेटा? Equator के आसपास होता है। कहाँ होता है? Equator के आसपास, ना कि फ्रिजिड जोन में। तो इसमें क्या लिखा है? Equatorial region is found in frigid zone, तो ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग, ठीक है। Equatorial forest region receives direct rays of the sun. मैंने एक क्वेश्चन के आंसर में भी बताया कि कंप्लीट ईयर यहाँ पर डायरेक्ट सन रेज पहुँचती है, तो ये हो गया ट्रू, ठीक है। In the equatorial forest region the true tree grows and shade leave at the same time. इसका आंसर है फॉल्स। क्या आंसर है? फॉल्स। एक मिनट, हाँ जरा ध्यान से देखना, यहाँ छोटू छोटू सा लिखा है फॉल्स। क्या लिखा है? फॉल्स। Equatorial forest region में कभी भी, अ, जो लीव्स हैं वो साथ में, अ, शेड नहीं करती हैं अपनी लीव्स को, मतलब साथ में सारे पेड़ों की पत्तियाँ गिरती नहीं हैं। एक पेड़ की गिरेगी तब दूसरे पे लीव्स रहेंगी, अगर इस पेड़ में लीव गिर गई हैं तो इसमें पत्तियाँ रहेंगी, फिर इसमें आ जाएंगी तो इसमें नहीं रहेंगी, ठीक है। उसके बाद है the tallest tree form a canopy. Wrong answer, tallest tree से कैनोपी नहीं बनती है, कैनोपी टॉलेस्ट ट्री से नहीं बनती है, ठीक है, ध्यान रखना। Plantation agriculture crops are grown on commercial purpose is true. हमेशा हम इतनी चाय कॉफ़ी थोड़ी ना पीने वाले हैं कि हम काय के लिए ग्रो करते हैं, हमेशा काय के लिए करते हैं? कमर्शियल पर्पस के लिए। Plantation agriculture crops are grown only for commercial purpose. गेहूं चावल हम हमारी नीड के हिसाब से कर सकते हैं, पर ऐसा थोड़ी कि हम कॉफ़ी ग्रो कर रहे हैं तो सुबह बैठ के चार कप कॉफ़ी, फिर नाश्ते में छः कप कॉफ़ी, ऐसा नहीं होता है ना। <clears throat> Four o'clock in the afternoon क्या होती है बच्चा? थंडर स्ट्रोम अक्कोर, है ना, थंडर स्ट्रोम के साथ बारिश होती है। हॉट एंड वेट रीजन कौन सा है? हॉट एंड वेट रीजन जहाँ पर गर्मी भी बहुत है और वो रीजन गीला भी रहता है, मतलब पानी भी बहुत है और गर्मी भी बहुत है, तो वहाँ पर क्या होगी? Luxuriant growth of plant. Plant बहुत ज़्यादा ग्रोथ करेंगे, क्योंकि प्लांट की ग्रोथ के लिए क्या चाहिए? दो चीज़ें, पानी और पानी और धूप। Shifting agriculture कौन करते हैं? यहाँ पर सिर्फ एक ही ट्राइब का नाम दिया है, अमेजॉन इंडियंस, तो हम इसी के साथ जाएंगे। यहाँ पर बंटर्स ऑफ जायरे या दूसरे भी चीज़ें दी होती तो हम उनके साथ चले जाते हैं। फिर प्लांटेशन क्रॉप एग्रीकल्चर कौन कौन सी है बच्चे? Plantation agriculture कौन कौन सी है? यूरोपियंस। जब यूरोपियंस वहाँ गए थे, कहाँ पर? Equatorial forest region में, जहाँ जहाँ भी उनकी कॉलोनी बनाई थी, तो वहाँ पर उन लोगों ने किसको इंट्रोड्यूस किया था? Plantation agriculture को। प्लांटेशन क्रॉप्स क्या है? टी और कॉफ़ी, ठीक है।
हे भगवान। How many layers of trees are there in equatorial forest region? तो कितनी लेयर होती हैं बच्चा लोग? फोर लेयर। कितनी लेयर होती है? Four layer. <clears throat> फिर लोएस्ट लेयर को हम क्या बोलते हैं? Forest floor. लोएस्ट लेयर को हम क्या बोलते हैं? ये रही चारों लेयर। मैंने बोला ना यहाँ पे चार लेयर होती है, तो कौन की? Forest floor, under storey, canopy and emergent layer. पहली फॉरेस्ट फ्लोर, दूसरी अंडर स्टोरी, तीसरी कैनोपी और चौथी एमरजेंट लेयर। तो जिसमें जो लोएस्ट लेयर है वो कौन सी? Forest floor. <clears throat> अब बात है अमेज़न बेसिन में कौन रहता है, sorry in which continent Amazon basin. Amazon basin कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में। अमेज़न बेसिन कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में, ठीक है, याद रखना। Equatorial forest में क्या मिलता है? हमिंग बर्ड मिलती है, मकाओ मिलते हैं, टॉकन्स मिलते हैं। तो हमिंग बर्ड भी होते हैं, मकाओ भी होते हैं और टॉकन्स भी होते हैं। कहाँ पर? Equatorial forest region में। तो all of this. Where are pygmies live? तो हमने पढ़ा था ना pygmies of Congo basin, Congo basin में मिलते हैं pygmies. This is also called four o'clock rain. किसको बोलते हैं फोर ओ क्लॉक रेन? हम tropical thunderstorm. Tropical thunderstorm को हम फोर ओ क्लॉक रेन भी बोलते हैं। वो फॉरेस्ट जहाँ पर ट्रीज अपनी लीव्स को एक साथ में शेड नहीं करती हैं, एक साथ में नहीं गिराती, उस फॉरेस्ट को हम बोलते हैं evergreen forest. Forest where all trees do not shed their leaves at the same time is known as evergreen forest. एक फेमस स्नैक है जो anaconda basin, sorry Amazon basin में मिलता है, उसका नाम है एनाकोंडा, ठीक है। एनाकोंडा कहाँ पर मिलता है? साउथ अमेरिका में। और साउथ अमेरिका में भी कहाँ पर? अमेजोन बेसिन में, ठीक है। These are grown on a large scale. कौन सा लार्ज स्केल पे ग्रो होता है? मैंने बताया था ना, बहुत बड़ा सा प्लॉट होता है लैंड का जहाँ पर हम एक ही टाइप की क्रॉप को ग्रो करते हैं, उसको बोलते हैं प्लांटेशन क्रॉप, ठीक है। अच्छा, किसने इंट्रोड्यूस किया था plantation agriculture को जहाँ जहाँ भी उनकी कॉलोनी थी? किसने? यूरोपियंस ने। क्लियर होगी बात? हम किसकी कॉलोनी थे? ब्रिटेन की। तो हमारे यहाँ और बाकी भी वर्ल्ड में जहाँ जहाँ बेसिकली किसने इंट्रोड्यूस किया इस चीज़ को? यूरोपियंस ने, ठीक है। तो यहाँ पर होते हैं क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज कंप्लीट।